स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आज हम Test Series 2 करेंगे और वो है ज्ञान दर्पण पब्लिकेशन का। जैसा कि मैंने आपको इससे पहले वीडियो में बताया था कि EDU TERIA और ज्ञान दर्पण दोनों का मैं पर डे एक एक Test Series करवाते जाऊंगा और उसमें से मैंने आप लोगों से पूछा था कि आप लोग क्या प्रीवियस ईयर का भी चाहते हैं कि क्वेश्चन आंसर मैं करवाऊं, और एक था कि केवल मॉडल प्रैक्टिस सेट। तो आप लोगों ने ज़्यादातर कमेंट किया है कि बोथ, यानी कि प्रीवियस ईयर भी करवा दीजिए और प्रैक्टिस सेट भी करवा दीजिए। तो मैं अब डिसाइड कर लिया हूं कि मैं दोनों भी करवा दूंगा, प्रैक्टिस सेट भी और प्रीवियस ईयर भी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का टोटल 7 टेस्ट है प्रीवियस ईयर में, पीटी और मेंस लगा करके, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है एग्जाम की तैयारी करने में, क्योंकि इससे आपको आइडिया लग जाता है कि क्या पूछ रहा है और उसी हिसाब से पढ़ने में ज़्यादा मदद मिलती है। और जो 2020 में एग्ज़ाम हुआ था और फिर 2021 में जो रेंज ऑफिसर का एग्ज़ाम हुआ था वो हमारे यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी उपलब्ध है, आप लोग वहां से देख सकते हैं। तो चलिए पहले मैं सोच रहा हूं कि देखिए यहाँ पे जो टोटल प्रीवियस ईयर तो टोटल 7 है और यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे आप लोग का 11 सेट टोटल प्रैक्टिस सेट में दिया गया है इस बुक में, ज्ञान दर्पण के इस बुक में। तो यहाँ से मैंने पहला का करवा दिया है, अगर नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। आज मैं ये 2 करवाने जा रहा हूँ, मॉडल पे सैंपल पेपर 2। और एक काम करेंगे कि टोटल 11 सेट है तो 11 दिन मुझे लगेगा इसे कंप्लीट करने में। इसे जब कंप्लीट कर दूंगा तो फिर प्रीवियस ईयर इसका शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसका प्रैक्टिस सेट हम लोग देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम ना करते हुए। अगर ये किताब आप लोग खरीदना चाहते हैं तो ये किताब उपलब्ध है Chhotu book stall BPSC gate Patna के पास। चलिए यहाँ पे मैंने ओपन कर दिया है और आप लोग को जैसा मैंने टेस्ट 1 में ही बता दिया था कि ये ओल्ड बुक का Test Series है, लेकिन जो इसका प्रश्न है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यही वजह है कि मैं इसे 2021 के सीरीज़ में चला रहा हूँ। बहुत सारी ये बुक नहीं खरीदे होंगे उस समय, या फिर थोड़ा सा नया पब्लिकेशन है तो हो सकता है आप लोगों के थोड़ा सा जानकारी में नहीं होगा, लेकिन ये बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इसका क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट था। मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे भेज दिया है कि कैसे इस बुक से हूबहू प्रश्न एग्जाम में पूछे जा रहे थे, चाहे वो बीपीएससी का हो चाहे bihar daroga का हो। तो इस वजह से ये Test Series मैंने कंप्लीट करवाने का जिम्मा लिया है। और यहाँ पे 2019 का ये जो प्रारंभिक परीक्षा हुआ था उस समय का ये सेट है, प्रैक्टिस सेट निकाला गया था। आ, इसका आप लोग क्या कीजिएगा, केवल जो करंट अफेयर्स है 20 क्वेश्चन उसको छोड़ करके बाकी सारा सॉल्व कीजिएगा। अगर आप लोग किताब खरीद लेते हैं तो और ज़्यादा बेहतर है, और वरना मैं यूट्यूब चैनल पे तो ये Test Series मैं करवा ही रहा हूँ। तो चलिए आप लोग का ज़्यादा समय लेते हुए, ज़्यादा समय ना लेते हुए इस Test Series को शुरू करते हैं। टेस्ट प्रैक्टिस सेट है ये आ, दूसरा सेट नंबर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 1 बोल रहा है कि चोल शासक किस धर्म के अनुयायी थे। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन क, शैव धर्म के अनुयायी थे।
नेक्स्ट आइए दूसरा क्वेश्चन, किस शासक के दरबार में नवरत्न विद्वान थे? तो दूसरा का सही हो जाएगा ऑप्शन बी चंद्रगुप्त द्वितीय, या फिर इन्हें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहा जाता था। इनके दरबार में नौ विद्वान या फिर नौ रत्न, नौ रत्न की एक मंडली निवास करती थी। और इस नवरत्न में कौन-कौन थे? तो कालिदास, अमरसिंह, धन्वंतरी, वारामिहिर, क्षपणक, शंकु, बेताल भट्ट, घटकपर, वरुचि जैसे विद्वान थे। और ये सभी नवरत्न उज्जैन दरबार को सुशोभित करते थे, जो विक्रमादित्य की दूसरी राजधानी थी। तीसरा नंबर क्वेश्चन आइए, गुप्त काल में सार्थवाह कहा जाता था। तो गुप्त काल में सार्थवाह किसे कहा जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, व्यापारिक कारवां के प्रमुख को। नेक्स्ट आइए चौथा नंबर। चौथा नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन महावीर जैन के शिष्य के रूप में संबंधित थे? तो चौथा का सही हो जाएगा ऑप्शन ए, मक्खाली गोशाल। मक्खाली गोशाल प्रारंभ में महावीर के शिष्य थे, किंतु बाद में मतभेद के कारण इन्होंने महावीर की शिष्यता त्याग कर आजीवक नामक स्वतंत्र संप्रदाय की स्थापना की और इनका मत नियतिवाद कहा जाता है, जिसके अनुसार संसार की प्रत्येक वस्तु भाग्य द्वारा पूर्व नियंत्रित एवं संचालित होती है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर फाइव में। फाइव बोल रहा है कि वैदिक काल में निष्क क्या था? तो पांचवा का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, आभूषण। लेकिन जब उत्तर वैदिक काल पूछ देगा कि उत्तर वैदिक काल में निष्क क्या था, तो उत्तर वैदिक काल में निष्क जो था वो सोने का सिक्का था। नेक्स्ट आइए छठा नंबर क्वेश्चन। छठा बोल रहा है दिल्ली का प्रथम सुल्तान जिसने दरबार में गैर इस्लामी प्रथाओं का प्रचलन कराया था। तो छठा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बलबन। बलबन दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने दरबार में गैर इस्लामी प्रथाओं का प्रचलन किया। उसने सिजदा और पाबोस की रीतियां आरंभ की। उसने अपने दरबार में प्रतिवर्ष फारसी त्योहार नौरोज बड़ी शान शौकत से मनाने का प्रथा प्रारंभ किया। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित बा-, निम्नलिखित बादशाहों में से किसे कलंदर कहा जाता है? तो सातवां का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बाबर को। पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ। इस युद्ध में बाबर विजयी हुआ। 27 अप्रैल 1526 को बाबर ने अपने आप को बादशाह घोषित कर भारत में मुगल साम्राज्य की नींव डाली। बाबर ने तुलगमा युद्ध नीति का प्रयोग पानीपत के प्रथम युद्ध में ही किया था। युद्ध विजय के बाद बाबर ने अपने अधिकारियों को अनेक उपहार दिए और बाबर की उदारता के कारण लोगों ने उसे कलंदर की उपाधि धारण दी।
नेक्स्ट नंबर आइए, शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो शिवाजी का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौदह जून उन्नीस सौ, सॉरी, चौदह जून सोलह सौ चौहत्तर को। शिवाजी ने काशी के प्रसिद्ध विद्वान गंग भट्ट से अपना राज्याभिषेक रायगढ़ में करवाया था तथा छत्रपति की उपाधि धारण की। सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में पूना के निकट शिवनेर दुर्ग में शिवाजी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट आइए दसवां नंबर क्वेश्चन। दसवां नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, मनसबदारी व्यवस्था में मनसब क्या था? तो दसवां का इसका सी हो जाएगा, एक पद। तो मुगल काल में मनसब एक पद था और मनसबदारी व्यवस्था अकबर ने आरंभ किया था। मनसबदारी व्यवस्था मुगल सैनिक व्यवस्था का मूल आधार थी, जो मंगोलों की दशमलव पद्धति पर आधारित थी। अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था में जात और आ, सवार नामक द्वैध मनसब प्रथा का प्रारंभ किया। जात शब्द से व्यक्ति के वेतन तथा पद की स्थिति का बोध होता था, जबकि सवार शब्द से घुड़सवार दस्ते की संख्या का बोध होता था। अकबर के समय सबसे मनसब, सबसे छोटा मनसब दस का तथा सबसे बड़ा जो मनसब था वो दस हजार का होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए ग्यारह नंबर। ग्यारह बोरा इंग्लैंड में फ्री इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वीडी सावरकर ने। फ्री इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1906 ईस्वी में वीडी सावरकर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए बारह नंबर, पाकिस्तान का विचार किसके द्वारा दिया गया था? तो बारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मोहम्मद इकबाल के द्वारा। प्रसिद्ध कवि और राजनैतिक चिंतक मोहम्मद इकबाल को मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र के विचार का प्रवर्तक माना जाता है। सर्व इस्लाम की भावना से प्रेरित होकर इकबाल ने वर्ष 1930 के अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के इलाहाबाद में पाकिस्तान बनाने का विचार दिया, जबकि पृथक देश पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1933 ईस्वी में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के छात्र रहमत अली ने अपने पत्र नाउ और नेवर में प्रस्तुत किया। तेरह नंबर क्वेश्चन आइए। तेरह नंबर बोला किस वायसराय द्वारा कांग्रेस को प्रतिबंधित कर दिया गया था? तो तेरह का सही हो जाएगा ऑप्शन डी, लॉर्ड विलिंगटन। तो देखिए, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1 दिसंबर 1931 को सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व पर गतिरोध के कारण समाप्त घोषित किया गया और गांधी जी के भारत आगमन से उत्पन्न स्थिति एवं नए सविनय अवज्ञा आंदोलन होने के भय से तत्कालीन वायसराय लॉर्ड विलिंगटन द्वारा कांग्रेस को अवैध संगठन घोषित कर, कर दिया गया और उसे प्रतिबंधित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए चौदह नंबर।
चौदह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि शारदा बिल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो चौदह का सही हो जाएगा ऑप्शन बी, विवाह की आयु से। तो वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में अजमेर निवासी एवं प्रसिद्ध शिक्षाविद डॉक्टर हरविलास शारदा के प्रयासों से बाल विवाह निषेध कानून बना और उन्हीं के नाम पर इसे शारदा अधिनियम या शारदा एक्ट कहा गया। इस अधिनियम के द्वारा लड़कियों के लिए विवाह की न्यूनतम सीमा 14 वर्ष एवं लड़कों की 18 वर्ष निर्धारित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर, बंगाल टेनेंसी एक्ट किस वर्ष लागू हुआ? तो 15 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी 1885 में। बंगाल टेनेंसी एक्ट को ही बंगाल काश्तकारी अधिनियम कहा जाता है, जो कि अठारह सौ पचासी ईस्वी में लागू हुआ और वर्ष 1912 में जब बिहार बंगाल से अलग हुआ तब उसने इस एक्ट को यथावत अंगीकार कर लिया। इस एक्ट के निर्माण का उद्देश्य जमींदार काश्तकार के भूमि संबंधित अधिकारों को प्रस्थापित करना था। सोलह नंबर आइए, भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने लोकायुक्त अधिनियम को लागू किया? तो सोलह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, महाराष्ट्र। उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में सर्वप्रथम महाराष्ट्र राज्य ने लोकायुक्त अधिनियम लागू किया, जबकि उड़ीसा पहला राज्य है जिसने वर्ष उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में लोकायुक्त विधेयक प्रस्तुत किया, किंतु यह विधेयक उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में लागू हो पाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए सत्रह नंबर। सत्रह नंबर बोल रहा है कौन से अनुच्छेद के तहत भारतीय नागरिकों को छह स्वतंत्रताएं दी गई हैं? तो सत्रह का हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन बी, अनुच्छेद उन्नीस के तहत। और ये कौन कौन से छह स्वतंत्रताएं हैं? तो वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता, संघ बनाने की स्वतंत्रता, भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आबाद संचरण की व्यवस्था और भारत के राज्य क्षेत्र के किसी भाग में निवास करना या बस जाने की स्वतंत्रता और कोई भी वृत्ति, आजीविका, व्यापार या कारोबार करने की स्वतंत्रता। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में। अट्ठारह बोल रहा है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान करता है? तो 18 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद बहत्तर। और संविधान के अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। इस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति को किसी अपराध के लिए सिद्ध दोष ठहराए गए व्यक्ति के दंड को क्षमा, जिसमें प्रविलंब, विराम, परिहार या लघुकरण की भी शक्ति प्राप्त होती है। वहीं अनुच्छेद इकहत्तर में राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित उपबंध किया गया है और वहीं अनुच्छेद तिहत्तर में संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार का वर्णन किया गया है और अनुच्छेद चौहत्तर में राष्ट्रपति की सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 19 में, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद सार्वजनिक सेवाओं में अवसर की समानता प्रदान करता है? तो 19 का सही हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद 16। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए 20 नंबर में।
क्वेश्चन नंबर 20 बोल रहा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरपन के तहत संघ की कार्यकारी शक्ति किसमें निहित है? तो 20 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राष्ट्रपति में। नेक्स्ट आइए 21 नंबर, पॉलिटिक्स पुस्तक को किसने लिखा है जिसे राजनीतिक विचारों की एक महान कृति माना जाता है? तो 21 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अरस्तु ने। नेक्स्ट आइए 22 नंबर, लैटिन शब्द मैंडनस यानी कि परमादेश का अर्थ क्या होता है? तो 22 का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, हम आदेश देते हैं। और यह रिट उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी पदाधिकारी को उसके सार्वजनिक कर्तव्यों के पालन करने के लिए जारी किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत उच्चतम न्यायालय पांच प्रकार का रिट जारी करने का अधिकार रखता है। पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा परमादेश, तीसरा प्रतिषेध, चौथा अधिकार परीक्षा और पांचवा है उत्प्रेषण। तेईस नंबर आइए, तेईस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संविधान में आपातकाल का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो ये तो आप लोग को पता होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा जर्मनी से। नेक्स्ट आइए चौबीस नंबर, किस अनुसूची में विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रवासन के बारे में उपबंध किया गया है? तो प्रशासन के बारे में उपबंध किया गया है, तो चौबीस का हो जाएगा ऑप्शन ए, पांचवी अनुसूची में, जो कि बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। और छठी अनुसूची में क्या है? तो छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट आइए पच्चीस नंबर में, पच्चीस बोल रहा है स्वतंत्रता के पश्चात किस रियासत को भारतीय संघ में शामिल करने के लिए ऑपरेशन पोलो सैन्य कार्रवाई चलाया गया? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद कीजिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा हैदराबाद। हैदराबाद रियासत की एक विशेष स्थिति थी, इसका शासक मुसलमान था जबकि राज्य की अधिकांश जनता हिंदू थी। हैदराबाद ने भारतीय संघ से एक वर्ष के लिए यथास्थिति संधि नामक एक अस्थायी समझौता किया कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व की स्थिति कायम रहे, किंतु निजाम ने पाकिस्तान से सैन्य सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया और निर्दोष हिंदू जनता पर अत्याचार किया। ऐसी स्थिति में भारत ने सैन्य कार्रवाई ऑपरेशन पोलो हैदराबाद के निजाम के खिलाफ किया और भारतीय संघ में हैदराबाद को शामिल कर लिया। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 26 में, 26 बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? तो 26 का सही हो जाएगा ऑप्शन सी, बैंक दर। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए 27 नंबर में, वे कर जो दूसरों पर स्थानांतरित नहीं किए जाते हैं क्या कहलाते हैं? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रत्यक्ष कर यानी कि डायरेक्ट कर, और जो कर दूसरे पर स्थानांतरित कर दिए जाते हैं उसे अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है। 28 नंबर में आइए, 28 नंबर बोल रहा है कुल निक्षेप का वह भाग जो वाणिज्यिक बैंक द्वारा केंद्रीय बैंक के पास नगद कोष के रूप में रखा जाता है उसे क्या कहते हैं? तो ये तो आप लोग को पता होगा, अट्ठाईस का ऑप्शन, 28 का ऑप्शन डी हो जाएगा नगद कोष अनुपात, कैश रिजर्व रेशियो सीआरआर इसी को बोलते हैं।
उनतीस नंबर आइए, उनतीस बोरा एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय स्थित है, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी मनीला में। और मनीला कहाँ है? तो मनीला है फिलीपींस में। और एशियाई डेवलपमेंट बैंक का स्थापना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में किया गया था। और एशियाई एशियन डेवलपमेंट बैंक इसका अध्यक्ष हमेशा किसी न किसी जापानी को ही चुना जाता है। तीस नंबर आइए, वर्ष 2005 में सभी गांवों को विद्युत उपलब्ध कराने के लिए क्या शुरू किया गया था? तो तीस का सही हो जाएगा ऑप्शन ए, राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना। नेक्स्ट आइए इकतीस नंबर में, चौथी पंचवर्षीय योजना कब आरंभ की गई थी? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनहत्तर में। चौथी पंचवर्षीय योजना का काल है कार्यकाल उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक था और इस योजना का मुख्य उद्देश्य स्थायित्व के साथ विकास तथा आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति थी। और इस योजना में समाजवादी समाज की स्थापना को भी विशेष रूप से लक्षित किया गया था और इसी योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। नेक्स्ट आइए बत्तीस नंबर में, कभी कभी पूछ देता है कि चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस पंचवर्षीय योजना में किया गया था, तो यही चौथी पंचवर्षीय योजना में किया गया था। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर बत्तीस में, क्वेश्चन नंबर बत्तीस बोल रहा है कि कौन सी एजेंसी सदस्य देशों को नरम ऋण देती है? तो बत्तीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आईडीए। आईडीए को बोलते हैं इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद, और इसके सदस्य देशों को नरम या सुलभ ऋण देता है। इसकी स्थापना 24 सितंबर 1960 को की गई थी और यह संस्था अल्पविकसित देशों को दीर्घकालीन ऋण तथा कम ब्याज पर ऋण सुविधा मुहैया कराती है। नेक्स्ट आइए तैंतीस नंबर, उरुग्वे दौर का वार्ता किस संस्था के स्थापना से संबंधित है? तो तैंतीस का हो जाएगा option D W T O, World Trade Organization. पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को 123 देशों के वाणिज्य मंत्रियों ने मराकश में उरुग्वे दौरों के अंतिम एक्ट पर हस्ताक्षर किए थे, जबकि 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट आइए चौंतीस नंबर, चौंतीस बोला जनसंख्या वृद्धि और किसके विकास को जननांकीय संक्रमण का सिद्धांत अंतर संबंधित करना है? तो चौंतीस का हो जाएगा ऑप्शन सी आर्थिक विकास। नेक्स्ट आइए पैंतीस नंबर, पैंतीस नंबर बोल रहा है विदेशी व्यापार में सरकार के अहस्तक्षेप की नीति क्या कहलाती है? तो पैंतीस का हो जाएगा ऑप्शन बी स्वतंत्र व्यापार।
नेक्स्ट आइए छत्तीस नंबर में। छत्तीस नंबर पूछ रहा है कि करेवा कश्मीर घाटी स्थित किस फसल के खेती के लिए जाना जाता है? तो छत्तीस का सही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केसर की कृषि के लिए। करेवा कश्मीर घाटी में स्थित एक अंतर पहाड़ी घाटी है जो प्लायोस्टोसीन युग की झीलों में एकत्रित होने वाले निक्षेपों और अवसादों से बनी है। करेवा मुख्य रूप से केसर की खेती के लिए जानी जाती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सैंतीस नंबर आइए, कौन सा लौह और इस्पात संयंत्र जर्मन सहयोग से स्थापित किया गया है? तो सैंतीस का इसका सही आंसर हो जाएगा option B, H S L Rourkela. और इसका मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक, कैसे ट्रिक से याद करना है सारा कुछ, कि कौन रूस के, कौन जर्मनी से, कौन रूस के सहयोग से, कौन ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किया गया है, तो वो आप हमारा देख लीजिएगा स्क्रॉल अप डाउन करके हमारे चैनल पे। नेक्स्ट आइए अड़तीस नंबर में। अड़तीस नंबर पूछ रहा है कि भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा सिंचाई क्षेत्र है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। और यहाँ का सिंचाई क्षेत्र लगभग चौदह दशमलव फोर नाइन मिलियन हेक्टेयर है। उनचालीस नंबर आइए, कौन सा राज्य थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये तो सभी जानते होंगे। उनचालीस का हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल। नेक्स्ट आइए चालीस नंबर, किस फसल की खेती के लिए जल जमाव की आवश्यकता होती है? तो चालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, धान की खेती के लिए। इकतालीस नंबर में आइए, इकतालीस बोरा कॉपर, सोना, लोहा, कोयला उत्पादन से जुड़े स्थल कौन से हैं? तो क्रमशः इसमें हो जाएगा इकतालीस का ऑप्शन डी। खेतड़ी जो है राजस्थान में है, जो तांबा या कॉपर के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। वहीं कोलार जो है वो कर्नाटक में है, ये सोना के लिए प्रसिद्ध है। और एक है आपका कुद्रेमुख, तो कुद्रेमुख आपका कर्नाटक में है जो कि लोहा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और झरिया जो है झारखंड में है, ये कोयला के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। बयालीस नंबर आइए, मानव विकास सूचकांक में भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक विकास विकसित है? तो बयालीस का इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल। और आज भी ये बहुत ही ज्यादा मानव विकास सूचकांक में भारत के राज्य में सबसे नंबर वन पे है। नेक्स्ट आइए तैतालीस नंबर में, फोर्टी थ्री बोल रहा है भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस क्षेत्र को पारिस्थितिकीय गर्म क्षेत्र के रूप में मान्यता दी गई है? तो तैंतालीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पश्चिमी घाट। और ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसे आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। चौवालीस नंबर आइए, भारत का धरातल पत्रक कौन तैयार करता है? तो चौवालीस धरातल पत्रक मतलब ट्रोपोग्राफिकल मैप्स, ठीक है। तो भारत का ट्रोपोग्राफिकल मैप्स कौन तैयार करता है? तो चौवालीस का इसका हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी, सर्वे ऑफ इंडिया। ठीक है, तो सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा तैयार किया जाता है। और सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना आ, उस समय पुराने काल में आपका हुआ था सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट आइए पैंतालीस नंबर। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस में हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड एक प्रमुख संयंत्र है, ये कहाँ पे है? तो पैंतालीस का सही हो जाएगा ऑप्शन सी पिंजौर। और हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड एक प्रमुख संयंत्र है जो कि पिंजौर हरियाणा में अवस्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की गई थी। छियालीस नंबर में आइए, निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत करता है? तो छियालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उष्णकटिबंधीय पूर्वी धाराएं। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए सैतालीस में। सैतालीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित वनों में से एक में बबूल और बाओबाब पेड़ पाए जाते हैं, तो वो कौन सा क्षेत्र हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा सैतालीस का option number B savanna. Savanna biome का विस्तार भूमध्य रेखा के दोनों ओर 10 डिग्री से 20 डिग्री अक्षांशों के मध्य पाया जाता है और यहाँ पर उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है। सवाना बायोम में पाए जाने वाले पेड़ पौधे और जंतुओं में सूखा सहने की क्षमता होती है। बबूल और बाओबाब सवाना क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट आइए अड़तालीस नंबर में। अड़तालीस नंबर बोल रहा है कि सूची को सही कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है? तो अड़तालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्लेट। स्लेट जो है बलुआ पत्थर नहीं है, ये एक सेल चट्टान है, ठीक है। और शिस्ट आपका बेसाल्ट चट्टान है, संगमरमर चूना पत्थर है और क्वार्ट्जाइट आपका बलुआ पत्थर है। नेक्स्ट आइए उनचास नंबर में। उनचास नंबर बोल रहा है निम्नलिखित ग्रहों में से किस पर सबसे छोटा दिन होता है? तो उनचास का सही होगा ऑप्शन ए पृथ्वी, जो ग्रह दिया गया है उसके अनुसार, ठीक है ना। और इसका परिभ्रमण समय कितना होता है पृथ्वी का? तो इसका परिभ्रमण समय होता है तेईस घंटा छप्पन मिनट चार सेकेंड। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर पांच, विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या में कहाँ झीलें पाई जाती हैं? तो पचास का सही हो जाएगा ऑप्शन सी स्कैंडिनेवियाई क्षेत्र में। और इसमें भी स्कैंडिनेवियाई क्षेत्र में विशेषकर फिनलैंड में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा झीलें पाई जाती हैं और फिनलैंड में लगभग एक लाख अड़सठ हजार झीलें अवस्थित हैं, इसलिए इसे झीलों का देश फिनलैंड को कहा जाता है। नेक्स्ट आइए इक्यावन नंबर में।
इक्यावन नंबर बोल रहा है, यहाँ पे देखिए अब थोड़ा सा ये करंट अफेयर्स का आ गया है, तो करंट अफेयर्स का हम लोग चाहते हैं कि क्वेश्चन छोड़ ही दें, इसका हम लोग आंसर नहीं करवाते हैं करंट अफेयर्स का, ठीक है। जो सीए का है उसको करंट अफेयर्स इसमें बोल देते हैं कि कोई लाभ नहीं है आप लोग को इसे पढ़ के, ठीक है। तो इस वजह से मैं इसे छोड़ देता हूँ, केवल इसका जो है उस समय का जो है आंसर केवल मैं बताते जाता हूँ, लेकिन आप लोग जो अपना मार्क्स है वो अस्सी, अस्सी में ही कैलकुलेट कीजिएगा कि कितना आ रहा है, ठीक है ना। फिर भी मैं एक बार इसका आंसर बताते जा रहा हूँ केवल। तो इक्यावन का इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी, बावन का जो है हो जाएगा ऑप्शन ए, और ये दो हाउडी मोदी था तिरपन का, फिफ्टी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन डी ह्यूस्टन। उसके बाद नेक्स्ट आइए फिफ्टी फोर में, फिफ्टी फोर का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वेलिंगटन। पचपन नंबर में आइए, पचपन नंबर का सही हो, सॉरी चौवन का हो जाएगा आपका बी मैक्सिको सिटी, का नहीं होगा, ठीक है, इसका मैक्सिको सिटी हो जाएगा। और 53 का तो आपका डी हो जाएगा, 54 का बी हो जाएगा ख, और 55 का जो है वो आपका ए हो जाएगा ब्यूनस आयर्स, ठीक है, जो कि अर्जेंटीना में है। नेक्स्ट आइए छप्पन नंबर में, भारत के किस राज्य ने सर्वप्रथम मसाला बॉन्ड जारी किया? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ग केरल। नेक्स्ट आइए संतावन नंबर, संतावन नंबर का हो जाएगा सही आंसर 57 का ऑप्शन बी हो जाएगा गेंडा। भारत में किस जानवर का डीएनए प्रोफाइल बनाने का परियोजना शुरू किया गया है? तो गेंडा का। नेक्स्ट आइए 58 नंबर में, 58 नंबर पूछ रहा है कि बिहार के कोसी नदी पर देश के सबसे लंबा पुल बनाने का प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने मंजूरी दी है और इस पुल की लंबाई कितनी है? तो ये अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका हो जाएगा 58 का ऑप्शन ए 10.27 किलोमीटर, और ये दो लेन का पुल बनेगा। नेक्स्ट आइए 59 नंबर में रॉबर्ट मुगाबे, जिनका हाल में निधन हो गया था, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी जिम्बाब्वे के वो प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट आइए 60 नंबर में, किस देश की राजधानी को पर्यावरणीय कारणों से स्थानांतरित किया जाएगा? तो 60 का हो जाएगा ऑप्शन सी इंडोनेशिया। वही अब इकसठ नंबर आइए, इकसठ नंबर का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संगीत। बासठ नंबर आइए, प्रसिद्ध पुस्तक visible Muslim invisible citizen के लेखक कौन है? तो बासठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सलमान खुर्शीद। तिरसठ नंबर आइए, तिरसठ बोरा राजस्थान का राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया? तो उस समय जो थे, उस समय 2019 के समय में जो, तो तिरसठ का यहाँ पे उस समय थे कालराज मिश्र, ठीक है, जो कि अब चेंज हो गए हैं, तो इसको छोड़ दीजिएगा। 64 आइए, हाल ही में किस राज्य में तीन उप मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए हैं? तो चौसठ का उस समय कर्नाटक में नियुक्त किया गया था। पैंसठ में आइए, पैंसठ बोल रहा है कि दिल्ली के प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो दिल्ली का अगर पूछ देगा प्रथम महिला मुख्यमंत्री तो ये कौन सा हो जाएगा? तो पैंसठ का डी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनमें से कोई नहीं थी, और जो दिल्ली के प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी वो थी सुषमा स्वराज, वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में कुछ समय के लिए मुख्यमंत्री बनी थी। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर छियासठ में, तो क्वेश्चन नंबर छियासठ बोल रहा है कि वैश्विक नवाचार सूचकांक 2019 में, तो उस समय आपका था, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, स्विट्जरलैंड जो था वो सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया हुआ था। सड़सठ में आइए, नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बने, तो वो केमे प्रधानमंत्री बने थे? तो वो पंद्रहवें प्रधानमंत्री बने थे और वे देश के लगातार दूसरे प्रधानमंत्री भी बने हैं। सत्रहवें लोकसभा चुनाव के दौरान नरेंद्र मोदी वाराणसी से चुनाव लड़े थे। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 68 का, सत्रहवें लोकसभा चुनाव के बाद बिहार से कितने सांसद को केंद्रीय मंत्रिमंडल में उस समय शामिल किया गया था? तो उस समय 68 का सी था, ऑप्शन छः था। वहीं 69 नंबर आइए, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कितने चरणों में संपन्न हुई थी? तो ये सब सब क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो 69 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी, सात चरणों में, ठीक है। नेक्स्ट आइए सत्तर नंबर, नवगठित राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो उस समय जो थे, उस समय जो नियुक्त किए गए थे वो ऑप्शन डी हो जाएगा सत्तर का, भगवान लाल साहनी को। और एक संविधान के 123वें संशोधन विधेयक को मंजूरी दे दी गई है, जिसमें पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। नेक्स्ट आइए इकहत्तर नंबर, अब यहाँ से आपका आ, सही से हो गया क्योंकि करंट अफेयर्स वाला क्वेश्चन वो हट गया है। अब यहाँ से जो भी है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इकहत्तर का ये प्रकाश के तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो इकहत्तर का सही हो जाएगा ऑप्शन सी हाइगेंस ने। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। बहत्तर नंबर आइए, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी लाल रंग का। देखिए परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन तथा अपवर्तन द्वारा वर्ण विक्षेपण का महत्वपूर्ण उदाहरण इंद्रधनुष है और इंद्रधनुष में लाल रंग का विक्षेपण जो है वो सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट आइए तिहत्तर नंबर में, निम्नलिखित में से कौन सा रंग प्राथमिक रंग नहीं है? तो तिहत्तर का सही हो जाएगा ऑप्शन डी पीला रंग जो है वो प्राथमिक रंग नहीं है। प्राथमिक रंग केवल तीन रंग होता है, लाल, हरा और नीला। चौहत्तर नंबर आइए, पानी के ऊपर तेल परत का जमना किसका उदाहरण है? तो चौहत्तर का सही हो जाएगा ऑप्शन ए व्यतिकरण का। नेक्स्ट आइए पचहत्तर नंबर, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य क्या है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी एक समान ताप को बनाए रखना। नेक्स्ट आइए छिहत्तर नंबर, खाना पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में क्या नष्ट हो जाता है? तो इसका हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन बी विटामिन जो है सर्वाधिक मात्रा में ये नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट आइए सतहत्तर नंबर, यूरिया में नाइट्रोजन होता है, तो यूरिया में नाइट्रोजन आपका ऑप्शन सी हो जाएगा सैतालीस प्रतिशत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए अठहत्तर नंबर में, अठहत्तर बोल रहा है आतिशबाजी में लाल रंग किस मूलक के कारण होता है? तो अठहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन ए स्ट्रॉन्शियम के कारण, और बेरियम के कारण हरा रंग होता है।
नेक्स्ट आइए 79 में सबसे शुद्धतम जल है, तो 79 का सही हो जाएगा ऑप्शन बी वर्षा का जल, और शुद्ध जल उदासीन होता है। नेक्स्ट आइए 80 नंबर में, 80 नंबर क्वेश्चन बोला निम्न में से खाने का सोडा है, तो 80 का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी सोडियम बाइकार्बोनेट खाने का सोडा होता है। साधारण लवण सोडियम क्लोराइड, धोवन सोडा सोडियम कार्बोनेट को बोलते हैं और चिली सॉल्ट पीटर सोडियम नाइट्रेट को बोलते हैं। इक्यासी नंबर आइए, H I V, H I V जो है सर्वाधिक नष्ट करता है, एच आई वी यानी ह्यूमन इफिशियंसी सिंड्रोम वायरस, ठीक है। तो ये एच आई वी वायरस जो होता है वो किसको सर्वाधिक नष्ट करता है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी टी कोशिकाओं को। और एच आई वी की खोज लुक मॉन्टेनियर ने की थी और एच आई वी का फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस और इसके कारण ही एड्स होता है। और एड्स के इलाज के लिए एजीडाथाइमिडाइन नामक दवा दी जाती है और एड्स की जांच के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर बिरासी में, बिरासी बोरा अम्ल वर्षा का मुख्य अपव्यय क्या है, तो अम्ल वर्षा जो वायुमंडल में अम्ल की मात्रा बढ़ जाने के कारण होती है, तो बिरासी का हो जाएगा इसका मुख्य मुख्य अपव्यय पूछ रहा है तो सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। तो वायुमंडल में वैसे सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड की मात्रा काफी बढ़ जाने से ये गैसें अम्ल की वर्षा के रूप में बरसती हैं, लेकिन मुख्य अपव्यय इसमें सल्फर डाइऑक्साइड होता है। नेक्स्ट आइए 83 में, 83 बोल रहा है कृत्रिम गर्भधारण के लिए सांड के वीर्य को किसमें सुरक्षित रखते हैं, तो 83 का होता है ऑप्शन सी द्रव नाइट्रोजन में। 84 नंबर आइए, कौन सा रोग जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया से होता है, तो 84 का हो जाएगा ऑप्शन डी टीबी, टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस माइकोबैक्टीरियम बैक्टीरिया से इसका होता है। और खसरा जो है वायरस से, पोलियो जो है ये भी वायरस प्रभावित अंग होता है, और मलेरिया जो है प्लाज्मोडियम परजीवी मादा से होता है, ठीक है। नेक्स्ट आइए 85 नंबर में सरीसृप वर्ग का अध्ययन कहलाता है, तो 85 का हो जाएगा ऑप्शन बी हर्पेटोलॉजी, ठीक है। और सूक्ष्म शरीर के अंगों के भीतर ऊतकों की संरचना तथा उनके विन्यास के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहते हैं और पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट आइए 86 नंबर क्वेश्चन में, 86 बोल रहा है राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना किस वर्ष हुआ था, तो 86 का सही हो जाएगा ऑप्शन ए वर्ष 2010 ईस्वी में, यानी कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना 18 अक्टूबर 2010 ईस्वी को केंद्र सरकार द्वारा किया गया था। और नेक्स्ट आइए 87 नंबर में, 87 बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? तो 87 का हो जाएगा ऑप्शन ए जैव मंडल रिजर्व। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 88 में। 88 बोल रहा है क्रायो बैंक एक्स सी टू संरक्षण के लिए कौन सी गैस सामान्यतः प्रयोग होती है? तो 88 का हो जाएगा option B nitrogen. Ex situ संरक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा पेड़ पौधों तथा जानवरों की विलुप्त प्राय प्रजातियों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास से पृथक किया जाता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आइए 89 नंबर क्वेश्चन में। 89 बोल रहा है कि सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो 89 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। नेक्स्ट आइए 90 नंबर, रामसर सम्मेलन संरक्षण से संबंधित था। तो 90 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आर्द्र भूमि। और रामसर कहाँ है? तो ईरान में है। इक्यानवे नंबर आइए, प्रथम एशियन खेल किस शहर में हुआ था? तो इक्यानवे का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी नई दिल्ली में। प्रथम एशियन खेल उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में नई दिल्ली में हुआ था। और 2022 के चीन के हांगझू में अब एशियन गेम्स शुरू किया खेला जाएगा। 2022 का जो एशियन गेम्स होगा वो चाइना के हांगझू शहर में होगा। बिरानवे नंबर आइए, बिरानवे नंबर बोल रहा है कि प्रथम विश्व कप फुटबॉल किस देश में आयोजित हुआ? तो बिरानवे का सही हो जाएगा ऑप्शन ए उरुग्वे में। प्रथम विश्व कप फुटबॉल 1930 ईस्वी में उरुग्वे में आयोजित हुआ था और इस प्रतियोगिता का विजेता उरुग्वे बना था। नेक्स्ट आइए 93 में, निम्न में से किस खेल में चार खिलाड़ी होते हैं? तो 93 का हो जाएगा ऑप्शन बी पोलो में। और वाटर पोलो में सात खिलाड़ी, कबड्डी में सात और खो खो में नौ। चौरानवे नंबर आइए, प्रस्तुत पुस्तक अनटोल्ड स्टोरी किसके द्वारा लिखी गई है? तो 94 का सही हो जाएगा ऑप्शन ए बी एम कौल के द्वारा। नेक्स्ट आइए, और कुलदीप नैयर के द्वारा जो लिखा गया कुछ बुक है वो जजमेंट है, India after Nehru, beyond the lines important है। और प्रेमचंद के द्वारा तो आप लोग जानते होंगे गोदान, गबन, कर्मभूमि, रंगभूमि, और शिवानंद का एक बुक है डिवाइन लाइफ, ठीक है। नेक्स्ट आइए पंचानवे नंबर, निर्मल हृदय के संस्थापक कौन है? तो पंचानवे का हो जाएगा ऑप्शन डी मदर टेरेसा। ये लोग आप लोग याद रखिएगा। तो निर्मल हृदय के संस्थापक मदर टेरेसा हैं। स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव के काल में हुआ। न्याय दर्शन के संस्थापक महर्षि गौतम थे और भूदान आंदोलन के प्रवर्तक विनोबा भावे थे। नेक्स्ट आइए छियानवे नंबर में, छियानवे बोरा प्रथम महिला जो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता हैं? तो छियानवे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हो जाएगा ऑप्शन ए आशा पूर्णा देवी, और जो 1976 में बंगला साहित्य में प्रथम प्रतिश्रुति के लिए भी प्राप्त की गई थी। 1981 में अमृता प्रीतम कागज ने कैनवास पंजाबी के लिए प्राप्त किया था ज्ञानपीठ पुरस्कार। वहीं उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में महादेवी वर्मा ने यामा हिंदी के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त किया और उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में महाश्वेता देवी ने बांग्ला साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त किया था। नेक्स्ट आइए संतानवे नंबर, वर्ष 2001 से 11 की अवधि में कुल जनसंख्या में न्यूनतम प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है? प्रतिशत वृद्धि वाला राज्य कौन सा है? तो न्यूनतम पूछ रहा है तो संतानवे का हो जाएगा ऑप्शन बी नागालैंड, और इस राज्य में 0.5 प्रतिशत वृद्धि हुआ है। नेक्स्ट आइए अंठानवे नंबर में, निम्न में से किस राज्य में न्यूनतम लिंगानुपात है? तो अंठानवे का इसका हो जाएगा ऑप्शन डी सिक्किम में। तो न्यूनतम लिंगानुपात अगर ऐसे पूछेगा तो हाँ, लिंगानुपात सिक्किम में है आपका कितना, तो यहाँ पे एक चीज थोड़ा सा देख लेने दीजिए। यहाँ पे आप लोग देखिएगा तो अंठानवे का हो जाता सिक्किम ही होगा। क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर का जो राज्य का दर्जा है वो हटा लिया गया है, इस वजह से अब सिक्किम हो जाएगा न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य। निन्यानवे नंबर आइए, निन्यानवे पूछ रहा है कि गुरु गोविंद सिंह का जन्म कब हुआ था, तो इनका हो जाएगा ऑप्शन ए 26 दिसंबर सोलह सौ छियासठ ईस्वी को इनका जन्म हुआ था। और इनके पिता का नाम तेग बहादुर था और माता का नाम जो था वो गुजरी देवी था। तेग बहादुर सिखों के नौवें गुरु थे और इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण औरंगजेब ने इनकी हत्या करवा दी थी। गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना के निकट पटना सिटी में हुआ था और वर्ष 2019 में गुरु गोविंद सिंह का तीन सौ बानवीं और 2017 में 350वीं जयंती मनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर और Test Series टू का ज्ञान दर्पण का जो Test Series टू है उसका आखिरी क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के अनुसार बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? तो 100 का हो जाएगा ऑप्शन डी तेरहवां। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का भारत में तेरहवां स्थान है। पूर्व में बारहवां स्थान था, किंतु तेलंगाना बनने के कारण बिहार का क्षेत्रफल के स्थान में तेरहवां स्थान हो गया है और ये पूरे भारत का 2.86 इसका प्रतिशत है। तो देख रहे होंगे दोस्तों इस तरह से है। और इसका अगर देखिएगा बुक में तो आपको इस तरह से पहले आंसर की मिल जाएगा, उसके बाद फिर पूरा Explanation के साथ इसमें बताया गया है और Explanation देने में कहीं भी कोई कोताही नहीं बरती गई है, यानी कि बढ़िया से इसका एक्सप्लेन कर दिया गया है पूरा जीके का, ठीक है। तो ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा, ये Test Series अच्छा लगा तो कृपया करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।